नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का SANSKRITI I A S YouTube channel पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मेडिकल इंश्योरेंस के बारे में। हाँ, आप सभी को पता है कि आजकल अब समय बहुत अधिक बदल गया है, लोग इंश्योरेंस बहुत अधिक करा रहे हैं और हर चीज़ में आजकल इंश्योरेंस चल रहा है, चाहे लाइफ इंश्योरेंस की बात करें, मेडिकल इंश्योरेंस की बात करें, व्हीकल इंश्योरेंस की बात करें, सब चीज़ चल रही है बहुत ज़्यादा है। मतलब इतना तक हो गया है कि मोबाइल फ़ोन तक का भी इंश्योरेंस आजकल करवाया जा रहा है, क्योंकि फ़ोन काफ़ी ज़्यादा महंगे आते हैं तो डैमेज वगैरह कुछ होता है तो कंपनियां सोचती हैं कि ठीक है हम जिम्मेदारी ले लेते हैं और बाकी ठीक है चलता रहेगा सब कुछ। लेकिन एक महत्वपूर्ण न्यूज़ आई है सभी लोगों के लिए और आने वाले समय में बहुत अधिक लाभ मिलने वाला है उन लोगों को जो मेडिकल इंश्योरेंस कराते हैं अपने जीवन में। बहुत लोग तो अभी भी इग्नोर करते हैं, पर बहुत सारे लोग चीज़ों में अवेयर हैं और वो आगे बढ़ना पसंद करते हैं। तो न्यूज़ अभी हम लोग के पास में यह है कि सामान्य और स्वास्थ्य बीमा कंपनियों ने एक नई पहल शुरू की है, जिस पहल को नाम दिया गया है Cashless Everywhere. ठीक है, और इस पहल के लिए जो यह अलग अलग बीमा कंपनियां हैं इन्होंने एक समझौता किया है, यह किया है इन्होंने जनरल इंश्योरेंस काउंसिलिंग के साथ में। क्यों किया है मामला समझते हैं ज़रा। अभी तक हमारे देश में व्यवस्था यह चली आ रही थी कि मान लीजिए सपोज आपने कोई एक इंश्योरेंस लिया है, ठीक है, यह insurance X Y Z company का है। अब आपने इस कंपनी को आप लगातार प्रीमियम दे रहे हैं, पैसा भर रहे हैं, आपको उम्मीद है कि जब मैं बीमार पड़ूंगा या मुझे कोई भी दिक्कत आएगी, खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो, है ना, लेकिन हम सभी लोग क्या करते हैं कि ऐसी जो हमारी अनिश्चितताएं हैं जीवन के अंदर, हम लोग सोचते हैं कि हम उसके लिए थोड़ा सा प्रिपेयर रहें, चीज़ों को मेंटेन कर लें। हमने क्या किया कि इसके साथ हमने एक समझौता कर लिया कि ठीक है आपको हम मंथली प्रीमियम इस आधार पर देंगे। इन्होंने भी आपसे कह दिया कि ठीक है अगर इस इस प्रकार की किसी आप समस्या में फंसते हैं, आपकी कोई ऐसी बीमारी हो जाती है वगैरह वगैरह, तो हम आपका इलाज करवाएंगे। लेकिन अभी तक की स्थिति यह हुआ करती थी कि कोई एक कंपनी है, उस कंपनी के पास जो पैनल के अंदर हॉस्पिटल हुआ करते थे वह सिर्फ वहीं पर ही इलाज करा सकती थी। अब मान लीजिए एक्स वाई जी कंपनी जो है इसके पास में चार हॉस्पिटल पैनल में है, चार हॉस्पिटल में हो गए हैं ए बी सी डी। अब लेकिन स्थिति यह हो गई कि आपने इंश्योरेंस ले तो लिया, लेकिन आपके घर के जो सबसे नज़दीक है वह हॉस्पिटल जो है उस हॉस्पिटल का नाम है जे। अब आपको अपना इलाज करवाना है जे हॉस्पिटल में। अब जब कभी भी दिक्कत आती है, परेशानी आती है, तो हम क्या सोचते हैं, आपको याद आएगा, मान लीजिए सपोज मैं बीमार हूँ और मुझे जाना है हॉस्पिटल या मेरे घर वाले मुझे हॉस्पिटल ले आना चाहते हैं। अब वह मेरा इंश्योरेंस देखेंगे, चेक करेंगे क्या क्या है पैनल के अंदर, अब तुरंत बंदे को उठाएंगे, उठा के भागेंगे कि चलो हॉस्पिटल लेके चलो। और इमरजेंसी है, मतलब कोई डॉक्यूमेंटेशन हम लोग नहीं करने वाले हैं, कुछ भी नहीं पेपर वेरीफाई करेंगे, सीधा उठाएंगे कि भाई लेके चलो, इमरजेंसी है और बंदा ठीक होना चाहिए, बचना चाहिए। अब बचने वाली स्थिति है, तत्काल कार्रवाई होनी है, तुरंत इलाज मिलना है, तो क्या हम जे हॉस्पिटल में जाएंगे या फिर हम सोचेंगे कि पैनल वाले A B C D hospital है उसमें जाएं।
ऑब्वियस ही है कि भाई जो घर के पास सबसे हॉस्पिटल रहेगा हम वहीं जाना पसंद करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि जल्द से जल्द ट्रीटमेंट यहीं पे शुरू हो सकता है। अब क्या हुआ कि पैनल में तो ये चार हॉस्पिटल थे, हमने इलाज करवा लिया जियो हॉस्पिटल में, तो ऐसी स्थिति में जो सिस्टम था पहले कैशलेस ट्रीटमेंट वाला या हमारे इलाज के लिए बैंक की तरफ से पैसा भरने वाला, वह पूरा नहीं हो पाया। तो इस दौरान हम लोग देखते हैं कि जो हमारे मेडिकल इंश्योरेंस होते थे उसमें दो तरह के ऑप्शन होते थे। पहला ऑप्शन जो रहता था उसको हम लोग कहते थे कैशलेस, और दूसरा जो होता था यह होता था प्रतिपूर्ति वाला। कैशलेस की सिस्टम यह होता है कि आप पैनल वाले हॉस्पिटल में जाएं और जा करके वहां से इलाज करवा लें। लेकिन क्या होता है, क्षतिपूर्ति का ऑप्शन यह होता है कि आप कहीं भी इलाज करवा लेंगे, इलाज कराने के बाद में आपको एक प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ेगा, जिसके बाद आपके इलाज का जो खर्च है उसमें से कुछ परसेंट या जो भी निर्धारित है आपके इंश्योरेंस के हिसाब से वह आपको रिटर्न मिल जाएगा। तो हम देखते थे कि बहुत सारे लोग कैशलेस चूज करने से बचते थे और प्रतिपूर्ति के वाले मार्ग को ही अपनाना पसंद करते थे। यह सभी चीज़ें कंपनीज ने नोटिस की, जाना समझा मामले को, और यह सभी चीज़ें जानते समझते हुए कंपनीज ने क्या किया कि अब दूसरे ऑप्शन को हटाने की सोची। कहा कि मतलब बहुत अधिक लोग इसको चूज़ कर रहे हैं, कैशलेस जाने से बच रहे हैं, जबकि ये ठीक है, अच्छा विकल्प है यह और चूज़ करना चाहिए। तो इसीलिए हम लोग इसके लिए कुछ सोचते हैं, तब जा करके यह पूरा मामला सामने आया है और जो पहल शुरू की है Cashless Everywhere वो ही है, इसी के लिए है। ठीक है मामला, अब तक तो न्यूज़ तो अच्छे से क्लियर हो गई होगी, लेकिन इससे संबंधित सभी मामला समझते हैं कि Cashless Everywhere में क्या है, क्या क्या चीज़ें बदलने वाली है, अभी का सिस्टम और किस प्रकार से चल रहा है, अब क्या क्या आगे बदल जाएगा, हर एक चीज़ समझेंगे। लेकिन समझने से पहले ज़रूरी है कि आप लोग देख लीजिए एक प्रश्न जो आपसे आने वाले प्री एग्जाम में पूछा जा सकता है, कुछ इस प्रकार का रहेगा। तो आंसर आप लोग को पता है तो कुछ नहीं, बस कॉमेंट कर देना है। अपने नोट्स ज़रूर बना लीजिए क्योंकि मेन्स एग्जाम भी है, बहुत अधिक दूर नहीं है और मेन्स एग्जाम में कुछ भी पूछेगा, ठीक है। तो ज़रूरी है कि आप लोग तैयार रहें और डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आपके पास जो नॉलेज है, आपने जितना पढ़ा है, जाना है, समझा है, आप उसको एग्जाम में किस प्रकार से यूज़ करते हैं। जैसे कि जिस समय हम लोग तैयारी किए थे, शुरुआती की बात थी, तो शुरुआती दौर में जो मेरे मेंटोर थे, हमारे गुरुजी, उन्होंने मुझे हमेशा से ये बात समझाई है कि देखो कुणाल, ये जो एग्ज़ाम है ना U P S C का, ठीक है, पढ़ना बहुत है, जानना समझना बहुत है, लेकिन उस सब के बावजूद एक खास बात जो मैटर करती है ना एग्जाम के अंदर, वो यह है कि तुम अपनी नॉलेज को किस प्रकार से एग्जाम में प्रेजेंट करते हो। और कुछ लोग इतने ब्रिलियंटली चीज़ों को करते हैं कि पॉइंट होता कहीं और है, नहीं सोच रहे होते, बट वो लिंक करना जानते हैं कि हाँ लिंक इस प्रकार से होगा, ये ये पॉइंट हम इस प्रकार बनाने। और कुछ लोग इतने महारथी होते हैं कि वो सब कुछ जानते तो हैं लेकिन फ्रेमिंग करना नहीं जानते, आंसर को लिखना नहीं जानते, पॉइंट्स को लिंक करना नहीं जानते। और यही तो कलाकारी आनी चाहिए। जब ये वाली कलाकारी आ जाएगी ना तो मेंस में अपने आप ही नंबर मिलेंगे और सिलेक्शन मेंस के आधार पर तो होना ही है, प्री तो बस पास ही करना है ना मेंस लिखने के लिए। मेन जो असली गेम होने वाला है, जो महायुद्ध है, वो तो मेंस का युद्ध है, ठीक। तो ये चीज़ समझिए आप लोग कि नोट्स बना के रखना है, मेंस के लिए तैयार रहना है, क्योंकि वहीं पर आपको संग्राम करना होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं और समझते हैं हम लोग पूरा मामला क्या है।
तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि क्या क्या अभी हुआ है। जो कंपनियां हैं उन्होंने सबसे पहले यही सोचा है कि जो हमारे चिकित्सा बीमा पॉलिसी धारक हैं उन सभी लोगों को अब हम हंड्रेड परसेंट कैशलेस ट्रीटमेंट देने वाले हैं। हंड्रेड परसेंट कैशलेस ट्रीटमेंट का मतलब सिर्फ इतना ही है कि देखिए आपने बीमा लिया हुआ है अपने लिए और उस स्थिति में जब आप हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट कराने जाएंगे तो कंपनी ने आपसे वादा किया हुआ है कि आपको जब इत्यादि इत्यादि कोई बीमारी होगी तो उस स्थिति में हॉस्पिटल में जब आप जाएंगे तो आपको पैसे की टेंशन नहीं लेनी है, खर्चा कंपनी उठाएगी, आपने बस इलाज कराना है। अभी तक दिक्कतें आ रही थी तो कंपनी ने कहा कि ठीक है यह सब कुछ होगा और आपको कैश रखने की अपने पास कोई ज़रूरत नहीं होगी, बिना किसी परेशानी के आप चीज़ें कर पाएंगे। नए वाले सिस्टम में खास बात यही है कि पहले हम लोग देखते थे कि पैनल वाले जो हॉस्पिटल होते थे सिर्फ वहीं ट्रीटमेंट मिलता था। अब इन्होंने कर दिया है कि ठीक है देश में कहीं भी जाओ, जहां आपको ठीक लगता है, जो हॉस्पिटल आपके घर के पास है, कोई हॉस्पिटल अच्छा लगता है, कोई हॉस्पिटल पसंद का है, किसी हॉस्पिटल में विश्वास है, आप वहां जाइए, भले ही वह हमारे पैनल में हो या ना हो, हमने उसका कोई समझौता किया हुआ हो या ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका ट्रीटमेंट वहीं होगा जहां आप सेटिस्फाइड होंगे। ठीक है, तो यह कुछ नए परिवर्तन है। क्या है Cashless Everywhere पहल जो उन्होंने शुरू की है? ठीक, तो यहाँ पर साफ साफ कहा गया है कि जो बीमा धारक है वह कोई राशि नहीं चुकाएंगे, इलाज का खर्चा कंपनी चुकाएगी। ठीक, भले ही वह कंपनी या नेटवर्क में आता हो या ना आता हो। यहाँ पे खास बात देखने वाली यह है कि अब जो बीमा धारक है उसको कोई भी अग्रिम भुगतान नहीं करना होगा और वह जहां भी जाना चाहे, किसी भी हॉस्पिटल में एडमिट होना चाहे, वह जाकर के एडमिट हो सकता है। अब मान लीजिए मैं हूं, मैं बीमार हो गया, पर मैंने कोई ले रखा है इंश्योरेंस, तो उस स्थिति में पेमेंट कैसे होगा? मैं हॉस्पिटल जाऊंगा, हॉस्पिटल में मैं पूरा ट्रीटमेंट कराऊंगा, जिस दिन मुझे डिस्चार्ज होना होगा तो मेरे डिस्चार्ज के लास्ट डे ही जो कंपनी है इंश्योरेंस कंपनी, वह मेरा पूरा का पूरा बिल भरेगी और मेरा पूरा बिल भरने के बाद मैं वहाँ से फ्री हो जाऊंगा। तो जिम्मेदारी कंपनी के कंधों पर आ गई। अब बहुत सारे लोग यह सोच रहे होंगे कि सर मान लीजिए कोई बीमार हो गया, तो बीमार होने के बाद में वह हॉस्पिटल गया, अब ऐसी स्थिति में बीमा कंपनी को कैसे पता लगेगा क्या हॉस्पिटल में और कैसे चीज़ें वेरीफाई होंगी? क्योंकि पेमेंट तो आपके लास्ट डे ही करनी है जिस दिन आपको डिस्चार्ज होना है। ऐसा तो नहीं कि चीज़ें अगर डिसबैलेंस हो गई, गड़बड़ हो गई तो उस समय क्या ही होगा और क्या क्या चीज़ें हो पाएंगी, तब क्या करेंगे। तो देखिए कंपनी ने इस सब के लिए एक पैटर्न निर्धारित किया है। कंपनियों ने कहा है कि देखिए आप जनरली दो प्रकार के ट्रीटमेंट कराते हैं, पहला होता है इमरजेंसी और दूसरा होता है कि आपको चीज़ें पता है, बीमारी है, कोई ऑपरेशन कराना है, कोई ट्रीटमेंट करवाना है खास, जिसके लिए आप पहले से ही प्लान कर रहे हैं या आपका इलाज ऑलरेडी चल रहा है। तो देखिए इन्होंने यहाँ पे फिक्स किया कि मान लीजिए आप ठीक हैं, आपको कोई चलता फिरता मरीज़ कहा जा रहा है और उस स्थिति में क्या है कि आप अपना इलाज कराते हैं, डॉक्टर ने कहा कि कोई ऑपरेशन होना है विशेष या कोई खास ट्रीटमेंट मिलना है जिसके लिए आपको हॉस्पिटल में एडमिट होना होगा। जब आप चीज़ें जानते हैं, इमरजेंसी नहीं है, तो उस स्थिति में क्या होगा कि आप हॉस्पिटल में एडमिट होने से कम से कम अड़तालीस घंटे पहले एक बीमा कंपनी को बता दें, यानी कि जो भी आपकी बीमा कंपनी है आप उसको इन्फॉर्मेशन दे दीजिए एडमिट होने से अड़तालीस घंटे यानी कि दो दिन पहले कि देखिए फलाने फलाने दिन मुझे बोला गया है कि मुझे हॉस्पिटल जाना है, एडमिट होना है और मुझको ये ये ट्रीटमेंट मिलेगा, यह आपके इंश्योरेंस के तहत कवर किया गया है, इसी वजह से आप इसके लिए पेमेंट करने के लिए तैयार रहिएगा। आप अड़तालीस घंटे पहले ही बीमा कंपनी को इन्फॉर्म कर देंगे ताकि कंपनी क्या है कि चीज़ों को पहले से ही तैयार रखे और आगे कोई परेशानी आपको ना हो।
बट सपोज इमरजेंसी हुई तो हम प्री प्लान नहीं थे चीज़ों के लिए, जैसे कि एक्सीडेंट वाली सिचुएशन हो गई, या बहुत सारी चीज़ें अचानक से होती है, हार्ट अटैक वगैरह हो जाता है, या कोई और अचानक बीमारी आ जाती है, इसका इलाज करवाना ज़रूरी होता है तुरंत तत्काल प्रभाव से, तब क्या किया जाएगा? तो यहाँ पर उन्होंने सोचा, उन्होंने कहा कि यदि आप चलते फिरते मरीज हैं तो अड़तालीस घंटे पहले बता दीजिएगा, यदि अचानक से इमरजेंसी है आप लोग को और आपको कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो परेशान नहीं होना, आप हॉस्पिटल जाइए, हॉस्पिटल जाकर के एडमिट हो जाइए, एडमिट होने के अड़तालीस घंटे में हमें बता दीजिएगा, कोई परेशानी नहीं, हम अपनी तैयारियां भी शुरू कर देंगे अपने स्तर पर, आपके जो भी ट्रीटमेंट होगा उसकी निगरानी करेंगे, आपको पेमेंट समय से की जाएगी और आप फ्री भी हो जाएंगे हॉस्पिटल से बिना किसी दिक्कत के बाद। लेकिन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि आप जो भी क्लेम कर रहे हैं वह क्लेम आपकी पॉलिसी की शर्तों के अनुरूप एक्सेप्टेड हो, यानी कि चीज़ें पहले ही मेंशन हो कि ये ट्रीटमेंट कराया जाएगा। और वहीं साथ साथ उन्होंने कहा है कि जो भी आपको कैशलेस सुविधा मिलने वाली बीमा कंपनी की तरफ से वह दिशा निर्देशों के अनुरूप ही मिलेगी। तो इसलिए ज़रूरी है कि टर्म्स एंड कंडीशंस पहले से आप लोग ठीक से समझ लीजिएगा कि क्या क्या है, स्थिति कैसे कैसी रहेगी और किस किस प्रकार से आपका ट्रीटमेंट कराया जाना है। मामला क्लियर है। कितने लोगों को अब लग रहा है कि यह जो पहल है यह पहल बहुत अच्छी है, और कितने लोगों को लग रहा है कि यह पहल आने वाले समय में लाभ नहीं देगी, लोग ट्रीटमेंट करवाएंगे, बाद में बीमा कंपनियां परेशान करेंगी और पेमेंट नहीं करेंगी और ना ही हॉस्पिटल में आके देखेंगे कि मरीज की स्थिति क्या चल रही है। क्या लगता है आप लोग का, क्या ओपिनियन है, कैसा सोचते हैं आप लोग इस पूरी की पूरी पहल के लिए? थोड़ा सा और मामला समझते हैं कि चल क्या रहा है हमारे देश में, अभी वर्तमान स्थिति क्या है। तो देखिए वर्तमान स्थिति में हमें पता लगता है कि अभी तक जो सिस्टम है वह समझौते वाला है, जैसे कि आपको बता दिया। अब समझौते के तहत बहुत सारे लोगों को दिक्कत है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि मेरे घर के पास कोई हॉस्पिटल है, मैं ट्रस्ट भी करता हूँ, अच्छा हॉस्पिटल भी है, पर मैं नहीं जा सकता क्योंकि पैनल में नहीं है। लेकिन इमरजेंसी होगी तो सब लोग वहीं भागेंगे क्योंकि घर के पास है और इलाज जल्दी शुरू हो सकता है। तो इस स्थिति में क्या था कि जो समझौते वाली समस्या थी उससे बचना चाहती हैं कंपनियां और साथ साथ जो बीमा धारक हैं वह भी। इसके अलावा अगर हम ग्रामीण और अर्ध ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो देखिए ग्रामीण और अर्ध ग्रामीण क्षेत्रों में हॉस्पिटल पहले ही बहुत अधिक दूर होते हैं। जैसे कि मैं दिल्ली में हूँ, दिल्ली में आप देखेंगे कि आपको हर जगह आसपास में बहुत सारे हॉस्पिटल मिलेंगे, ठीक है, सब चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छी हैं। लेकिन अगर ग्रामीण या अर्ध ग्रामीण क्षेत्र है तो हॉस्पिटल ही बहुत दूर है। अब ऐसी स्थिति में इंसान हॉस्पिटल पहुंचेगा या फिर पैनल वाले हॉस्पिटल पहुंचेगा, समस्या तो ये भी है। तो इस समस्या से बचने के लिए भी इस पूरी की पूरी पहल को शुरू किया गया है। वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस का हमारे पास आंकड़ा यह है कि छप्पन प्रतिशत लोगों के जो दावे थे वह कैशलेस थे जिनका निपटान किया गया है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा पता में ये भी लगता है कि लगभग छप्पन प्रतिशत जो हेल्थ लोगों के कैशलेस सिस्टम था या कैशलेस जो निपटान इन्होंने किया है, छप्पन प्रतिशत के तहत दो दशमलव तीन छः करोड़ स्वास्थ्य बीमा दावे इसमें शामिल थे, जिसका भुगतान किया गया है सत्तर हज़ार नौ सौ तीस करोड़ रुपए। मतलब यह है इनकी पूरी की पूरी स्थिति रही है अब तक की। लेकिन इस सब के अलावा हम लोग को एक खास बात यहाँ पर यह भी पता लगती है कि दिक्कतें बहुत रही इस दौरान। जैसे कि यहाँ पर इन लोगों ने यह बताया कि छप्पन प्रतिशत तो मामले हमने निपटाए, जब लोगों ने क्लेम किया, लोगों ने मांगा, लोगों ने बताया कि कैशलेस ट्रीटमेंट होना है, हम लोगों ने सपोर्ट किया। लेकिन उस सब के बावजूद एक खास स्थिति हम लोगों ने यह नोटिस की कि जिस समय लोगों का इंश्योरेंस किया जा रहा था तो लगभग लगभग उस दौरान साठ परसेंट जो लोग थे साठ प्रतिशत लोगों ने अपने लिए प्रतिपूर्ति चुना। उन्होंने यह चुना कि ठीक है इंश्योरेंस तो कर लो, लेकिन हम आपके पैनल के थ्रू ट्रीटमेंट नहीं करवाएंगे, हम ट्रीटमेंट कहीं और करवाएंगे, बाद में जो ट्रीटमेंट का खर्च वगैरह आपकी तरफ से बनता है वह आप हमें दे दीजिएगा, ऐसी कोई समस्या नहीं है। तो यहाँ पर सभी लोगों ने सोचा कि यह एक बड़ी दिक्कत है हमारे लिए, इसको सुधारने की ज़रूरत है, जिस वजह से यह पूरी पहल सामने आई है। अब जिस प्रकार की यह पहल सामने आई है, जिस प्रकार का पूरा मामला बन गया है, इससे लग रहा है कि आने वाले समय में चीज़ें बहुत ज़्यादा सुधर जाएंगी। तो माना जा रहा है कि बहुत अधिक लाभ होने वाले हैं, ठीक है। और जितने बीमाधारक होंगे उनको विशेष लाभ होगा, जैसे कि सभी अस्पतालों में कैशलेस सुविधा उनको मिल जाएगी, यानी कि पैनल से झंझट नहीं है, जहां मर्जी जाओ इलाज करवाओ, टेंशन फ्री होकर के पेमेंट जो है वह कंपनी की तरफ से हो जाएगा। त्वरित उपचार भी आपको मिल जाएगा, यानी कि सोचेंगे नहीं कि इलाज करवाऊँ या नहीं करवाऊँ, पैसे लगेंगे नहीं लगेंगे वगैरह वगैरह, बात की कोई टेंशन नहीं है, सिर्फ इलाज कराना है, जल्दी आप ठीक भी हो जाएंगे। बीमा धारक का जो जीवन है वह सुधर जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले आप बिना मतलब की चीज़ों में उलझते थे। कैसे कि पहली बात तो अगर आपको कैशलेस हॉस्पिटल सिस्टम मिल जा रहा है तो ठीक है, आपके पास पैनल में नहीं है तो क्या होगा कि आप प्रतिपूर्ति के लिए जाएंगे, ठीक है। अब प्रतिपूर्ति के लिए जब आप जाएंगे तो उस स्थिति में क्या होगा कि आपको एक लंबे प्रोसेस से गुजरना होगा, और लंबे प्रोसेस से जब आप गुजरेंगे तो उस दौरान आपको डॉक्यूमेंटेशन फॉलो करनी पड़ेगी, अलग अलग चक्कर लगाने पड़ेंगे, अलग अलग लोगों से मिलना पड़ेगा, वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा, इसमें बहुत अधिक समय लगेगा। तो प्रतिपूर्ति से बचने के लिए ज़रूरी है कि आप चीज़ों को पहले ही ठीक करके चलें, कैशलेस सिस्टम मिल जाए, बात का कोई झंझट रहे ही नहीं, और आप इलाज कराने के बाद में अपना आराम में समय दे सकें। वित्तीय दबाव नहीं रहेगा। लोग टेंशन लेते हैं, सोचते हैं, परेशान होते हैं। आजकल टीवी पे ऐड भी तो चल रही है कि मरीज होते हैं, उठ के चलना शुरू कर देते हैं, हाथ में ड्रिप वगैरह लगी हुई है, ग्लूकोज लगा हुआ, चल रहे हैं। उनसे पूछ रहे हैं क्या हुआ, इतने का ही इंश्योरेंस लिया था, जितने का इंश्योरेंस लिया था उतना इलाज हो गया, अब नहीं करा रहे। तो यहाँ उन्होंने कहा कि वित्तीय आपको दबाव नहीं लेना है, अब आप फ्री रहिएगा, सब चीज़ें आपको कंप्लीट की जाएंगी कंपनी की तरफ से। लंबी और कोई बोझिल प्रक्रिया आपको नहीं इसमें फेस करनी पड़ेगी, वित्तीय बोझ की कमी आएगी जीवन में। ग्राहक जो है वह फिर और अधिक सेटिस्फाइड हो जाएंगे, जिस वजह से फिर उम्मीद की जा रही है कि मेडिकल इंश्योरेंस की जो संख्या है वह बढ़ेगी हमारे देश में। धोखाधड़ी भी नहीं होगी क्योंकि सब चीज़ें इसी प्रकार से होंगी और बीमा प्रणाली में लोगों का विश्वास बढ़ेगा। यह सभी उम्मीद अभी की जा रही है आने वाले समय में इस Cashless Everywhere system की वजह से, इस पहल की वजह से। कितने लोगों का क्या विचार है मुझे ज़रूर बताइएगा। मेंस के लिए अपने नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा। प्री में भी पूछा जा सकता है, साथ साथ में अगर आप कोई वनडे एग्जाम दे रहे हैं तो वहाँ भी बहुत अधिक रिलेवेंस है, ये सब चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो जो प्रश्न आप लोग को शुरुआत में दिखाया था, अब आप लोग इसका आंसर अच्छे से दे सकते हैं। तो जल्दी से अब इसका आंसर तो कमेंट कर ही दीजिए। मेंस के लिए अपने नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा, कोई ऐसी समस्या नहीं है, बहुत अच्छा है पूरा पूरा मामला, ठीक। तो आंसर दिए बिना नहीं जाइएगा। बाकी अगर सेशन पसंद आए तो बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा और लाइक के बिना नहीं जाना, ये बात ध्यान रखिएगा। अभी के अभी लाइक कीजिए। और आप लोग को आंसर चाहिए तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ कि ठीक रहा होगा। हम लोग अगली वीडियो में मुलाकात करते हैं कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.